असलाम अलेक्म आप्रीपांट, I hope you all are doing good. इस वीडियो में आपको मैं आज बताऊंगा कि आपके इस तरह दो डिफरेंट ओपरेटिंग सिस्टम को एकसेस कर सकते हैं अपनी मशीन पर, कि आप अपनी विंडोस के थूए एक और ऑपरेटिंग सिस्टम को यूज़ कर सके हैं लाइक यूब बन टो एक सेक्टर, इसके लिए जो आपको ज़रूरत है आपको दो सौफ़ेर डाउलोड करने होगे, सबसे पहले एक आपको इसके लिए रिक्वाइड होगा, आपको विच्वाइड बॉक्स इंस्टाल करना होगा, तो यहां से आप इसको अपनी विड्वाइड के लिए इंस्टाल कर सकते हैं, उसके बाद नेक्स जो हमें इसमें रिक्वाइड होगा, इसके इंस्टालेशन के बाद हमारे पस यूबंटू करना होगा, तो यूबंटू के लिए जो मैं आपको रेफर करूंगा, 18.04 ISO image file तो आप इसको यहां से आपके पास के लिंक के यहां से आप डाउनलोड कर लेंगे तो यह आपके पर दोनों इंस्टालेशन जब आपके पर डाउनलोड हो जाएंगे तो हम इसको इंस्टालेशन की तरफ जाएंगे so मैं इसको मैं install machine पर कर चुग है तो आपके पास इस तरह auracle virtual box create वोगे ऐगा after the installation so I just want to open that अब हमने क्या करना है कि हमने machine create करनी है और machine create करने के बाद हम अपनी ubuntu को इसके ओपर एकसेस करेंगे तो अब अभी सबसे पहले हमने अपनी मशीन क्रियेट करनी है उसके लिए एड के आप्षिन पर आप जाएंगे इसमें माई मशीन आपके पास आ रहा होगा यहां पर मैं इसको स्टार्ट कर दिया तो यह मेरी मशीन है जो आड़ी मैंने बनाई हुई थी और कि अगर मैं इसको निः बनाना चाहता हूँ तो अभी आपके पास यह नहीं हा रहा होगा क्योंकि अभी अभी आपने कोई मशीन ही बनाई होगी तो न्यूपे जाओगा तो सबसे पहले मैंने मशीन को नाम देना है जो भी आप मushीन को नाम देना चाहिए जैसे ही मैंने दिया तो इसको मैं देता हूँ न्यू माई मशीन या न्यू मशीन कर दिए तो इसके बाद ये आप से कुछ मैमरी साइज पूचेगा कि इसको आप कितना मैमरी साइज नहीं कि ये आपके सिस्टम के एक और सिस्टम ऑपरेट हो रहा हुता है विच्वल बॉक्स में जिसको आप कुछ ना कुछ मैमरी ऐलोकेट करेंगे तो मैं इसको बाइडिपॉल्ट रहने देता हूँ इसके बाद आप से यह हाड़ ड्राइव उसके लिए पूचेगा जितरा विड़्ो में हाड़ ड्राइ सेटकर अब चल्क Naut ओसना कर देजस्टों आपकी जो भी होगी स्टोरीच फिजीकल ये भी इसको बाइडिपॉल्ट सेट करें इसके बाज अगर उसका आफ साइज चेंज करना चाते हैं साइब कर सकते हैं मैं इसको डिफॉल्ट की सेट कर रहाँ सो इस प बाद हमारे पास अब ये हमारा जो मशीन का setup create हो चुका है अब जो next step इसमें हमने करना है कि हमने Ubuntu आमने इसमें इस पैस इस पे install करना है जो ISO हमने फाल इसमें already download कर चुके हैं हमने just उसको इस पे हमने चेक करनी होगी, जो कि इसका important part है, उसके बाद हम इसको start करेंगे, तो इसमें हमाई पस general में आके advance में, इसमें हमें बता रहा है कि इसके आपने shared clipboard के हम इसको किस तरह रखना चाते हैं, तो आप इसको by directional रखें कि आप windows के through इसको access, दोनों windows को by directionally access कर सकें, तो आप यहाँ आप यह दो option आप set करें, उसके इलावा description यह सब हम इसको by default set करते हैं, यहाँ पे systems में आपके पस यह आपकी basic memory पूछेगा अगर आप इसको change करना चाते हैं, आप कितना उसको, आप आपके system के requirement भी है, आपकी RAM कितनी है, उसके according आप memory डिवाइड कर सकते हैं, इसी तरह प् आप कितना divide करना चाते हैं, systems को, तो आपने visual box को कितनी memory देना चाते हैं, तो वो यहाँ से आप adjust कर सकते हैं, तो मैं इसको 2 पे कर रहा हूं, इसी तरह हमारे पास, इसमें और हम कुछ change नहीं करेंगे, display की setting है, यह इसी तरह by default और storage में, अब यहाँ पे हमने जो करना है, हम फाइल में जाएंगे, तो आपने जहां भी वो download की होगी, virtual file वो आप आपने यहाँ इसको देनी में, पस यह Ubuntu ISO है, तो इसको यहाँ पे मैंने लोड कर दिया, बाकी setting हम इसी तरह रखेंगे इसको, और इसके बाद हमने इसको start करेंगे, so इसकी हमारी setting सब होगी, इसके just हमने okay इसको कर देना है, ताकि यह इसको just create कर देगा, अब हमारा यह सारा, हमने machine create कर लिए है, उसमें हमने file load कर लिए, अब just हम इसको start कर लेंगे, तो इसके बाद यह Ubuntu की इसमें installation start कर देगा, और it will take some time, so let's wait for it, तो यहाँ पे यह आप इसकी Ubuntu इसमें installation start कर देगा, यह कुछ इसमें इसके process में यह भी time लेगा, installation के तो इसमें आप wait करेंगे, तो यहाँ पे अभी यह Ubuntu को load कर देगा, कर रहे हैं, जैसे Windows, हम normally install करते हैं, यह Ubuntu system आप install करेंगे, उसी तरह यह Ubuntu इसमें load कर रहे है, इसके बाद हम इसमें just इसके setup कुछ हम देएंगे, उसके बाद अब क्या हुआ कि हमारा वो just file run हुई है और यह Ubuntu install हो गया, तो यह normally जैसे हमारे पास operating system है, उसी तरह हमारा चल रहा है, लेकिन यह क्या है, एक virtual box के तरह हम दूसरी window यूज़ करेंगे, तो यह normally जैसे आप अगर यूबंटो system पे install करेंगे, तो यह बिलकुल उसी तरह आपके पास काम करेगी उसी तरह इसके सारे icons हो गरे और उसी तरह इसके device हो गएर, ट्राइव आपको सारे option इसमें शोर होंगे, आप इसको use कर सकते हैं, बाकी इसमें, आप इसको जब execute कर ले हैं, जो भी आप जिसमें काम करना चाते हैं वो करेंगे, अ अलॉट की इसलिए मेरे पर ये बहुत स्लोव भी चाल रहा है इसके बाद जब आप इसको यूज कर लें तो हम इसको सिंपली जैसे शॉट डाउन करते हैं अपने सिस्टम को उस तरह शॉट डाउन करके और विच्व बॉक्स को दुबारा एक से इसके अगर मेन्यू स्टार् आपके हम इसके कि अविच्व बॉक्स पहरा आइं करेंगे यहां यह में से पूच का पावर आफ करना है शर्ट डाउन करना क्यूं है तो अर्येशनव बॉक्स करेंगए अब इसको करेंगे तो यह बॉक्षा depends हां यह जैंकर श्रूस करेंगे कि अहां करें तो ये जचिक पास एक विर्चुल मशीन आप यहां पर बंगे अब जब आपको यूबंटू प्लैफॉम इन्वाइर्मेंट चाहिए तो आप यहां से स्टार्ट करके अपनी मशीन में जा सकते हैं फर्दर आप इसमें कुछ चेंजिस करना चाहते हैं कुछ रैम साइज इसको हर्ड ड्राइब में चेंजिस करना चाहते हैं तो वो दुबारा सैटिंग में आके यहां से आप इसके प्रोसेसर सो गयरा चेंज कर सकते हैं फर्दर इसकी डिटेल आपने जो सिस्टम आपका क्लियेट हुए वह आप सारी उसकी डिटेल यहां पर देख सकते हैं आपको इसमें कुछ सीखने को मिला हो कि किस तरह मुल्टिपल ऑपरेटिंग सिस्टम विच्वल बॉक्स के थू एकसेस कर सकते हैं धिस्टम पर वाचिक लेडिया